नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का लेयर3 Education में। देखिए हम लोग जो है आपका clock वाला चैप्टर पढ़ेंगे, है ना, जो आपका पिछले वीडियोस हो चुके हैं। इसके बाद आपका नेक्स्ट जो चैप्टर है वो आपका है आपका clock वाला, ठीक है। इसको हम लोग आज के इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। ये आगे बढ़ गया, इसमें एक मिनट रुकना है ना, <clears throat> ठीक है। तो ये जो clock वाला चैप्टर है ये हम लोग आपका पूरा डिस्कस करेंगे। इस clock वाले चैप्टर में जो आपके विभिन्न आपके टाइप बनते हैं, यानी कि इसमें जो है आपके फाइव टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, फोर से फाइव टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। सारे जो क्वेश्चन हैं या फिर सारे जो टाइप है वन बाय वन करके हम इसको डिस्कस करेंगे। तो सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे और इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है, यानी कि इस चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, वो वन बाय वन करके हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसे पहला पॉइंट आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, वो ये कह रहा है कि घंटे की सुई एक घंटे में 30 डिग्री का कोण बनाती है, यानी कि एक घंटे में वो कितने डिग्री का कोण बनाती है, 30 डिग्री का कोण बनाती है, ठीक है। तो आपको ये देखने के लिए आगे चलना होगा, थोड़ा सा आगे वाली ये आप स्लाइड देखें तो इसमें आपको बेहतरीन तरीके से क्लियर होगा। वो ये कि आप देखेंगे कि पूरा जो एक पूरा गोला होता है वो 360 डिग्री का होता है। पूरा कितने का होता है, 360 डिग्री का। और उसको अगर हम चार हिस्सों में बांट दें, जैसे कि ये 12 बज रही है यहाँ पे, है ना, ये तीन बज रही है, तो ये जो एक स्लॉट है, यानी कि ये जो एक स्लॉट है, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, ये जो एक स्लॉट है ये आपका 90 डिग्री का है। आपको वैसे भी समकोण में ऐसा ही कोण बनता होगा, आपका समकोण यहाँ पर बन रहा है, यानी कि 90 डिग्री का बन रहा है। वापस इसको तीन पार्ट में आप डिवाइड कर दें तो तीस तीस डिग्री का बनेगा। यानी कि ये आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि एक घंटे में, जैसे मान लो ये बारह बज रही है और ये आपका एक बज रही है, तो यहाँ पे जो कोण बना आपका ये बना 30 डिग्री का। वो क्यों बना? क्योंकि पूरा जो गोला होता है वो 360 डिग्री का होता है, पूरा जो गोला होता है 300 डिग्री का होता है, और उसे अगर 12 घंटों में डिवाइड किया जाए, यानी कि हर घंटे के हिसाब से अगर देखें तो 12 घंटों में डिवाइड करें तो एक घंटे में 30 डिग्री का कोण बनेगा। ये आप देख सकते हैं, ये देखो ये 30 डिग्री का बन रहा है, नहीं बन रहा, बिल्कुल बन जाएगा, है ना, 30 डिग्री का बन रहा है एक घंटे में। फिर आप इसको आगे ले जाए तो ये 60 डिग्री का बन गया यहाँ पर, है ना। फिर एक घंटे आगे ले जाए 90 डिग्री का बन गया, फिर 120 डिग्री का, 150 डिग्री का। ऐसे आप लोग देख सकते हैं कि एक बजे एक घड़ी में कितने डिग्री का कोण बनेगा, दो बजे कितने का बनेगा, तीन बजे, चार बजे, पाँच बजे, छः बजे, है ना, छः बजे, सात बजे, आठ बजे, इस तरीके से आपका बनेगा। तो ये सारी चीज़ें हम लोग वन बाय वन करके पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक मिनट की सुई पाँच मिनट में तीस डिग्री का कोण बनाती है। दूसरी जो बात इसने बोली है वो ये बोली है कि वो कह रहा है कि एक घड़ी पाँच मिनट में तीस डिग्री का कोण बनाती है, ऐसा क्यों भैया? तो आप देखोगे अगर ये घड़ी है आपके सामने, ये आपका घड़ी के यहाँ पे एक कांटा है, ये आपका यहाँ आ जाता है, यानी कि मान लीजिए ये घड़ी है, ठीक है साहब, ये बारह बज रही है, ये एक बज रही है, ठीक है। मिनट का कांटा यहाँ से अगर यहाँ तक आता है तो एक आपका पाँच मिनट में तीस डिग्री का बनाता है। इसको समझने के लिए आप लोग ऐसा कर सकते हैं, टोटल तीन सौ साठ डिग्री का कोण और एक घंटे में होते हैं साठ मिनट, है ना। तो एक मिनट में कितने डिग्री का, एक मिनट में बना जीरो से जीरो काटा, छः से छः छत्तीस, यानी कि साठ डिग्री का कोण बन गया, है ना। छः से छः छत्तीस से छः डिग्री का कोण बन गया, यानी कि एक मिनट में छः डिग्री का बनता है। तो पाँच मिनट में कितनी डिग्री का बन जाएगा, तो पाँच मिनट में तीस डिग्री का बन जाएगा। और ये सारी चीज़ें वन बाय वन हम करेंगे, क्वेश्चन जब करेंगे तो आपको और स्थिति ज़्यादा क्लियर होती हुई चलेगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, ये वाला क्वेश्चन देखेंगे, है ना। हाँ ठीक है, चलिए ये देखना एक मिनट, हाँ ठीक है, चलो ये चीज़ आप लोग देखिएगा कि इस वाले चैप्टर में विभिन्न जो आपकी प्रतियोगिता परीक्षाएं हैं जिसमें प्रश्नों के आधार पर हम इसको विभिन्न टाइप में बांट सकते हैं, वो टाइप आपके सामने है कि कोण का मान ज्ञात करना। पहला टाइप क्या हो गया कि जितना भी समय है, जैसे मान लो वो बोलते हैं कि दो बज के तीस मिनट पे दोनों सुइयों के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, है ना। वो बोलते हैं मान लो चार बजे दोनों सुइयों के बीच कितने डिग्री का बन रहा है, है ना, और चार बजे से आगे अगर हम इसको नब्बे डिग्री मोड़ दे तो कितना बच जाएगा। ये सारी चीज़ें आपके इसके अंतर्गत आती है। तो ये पहला टाइप है आपका, पहला टाइप आपका ये है जिसमें आपसे वो डिफरेंट तरीके की चीज़ें पूछता है, जिसमें हम लोगों को बताना होता है कि दोनों सुइयों के बीच कितने डिग्री का कोण बन रहा है। ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें डिस्कस करते हैं, ठीक है। और दूसरा बनता है समय अंतराल का। समय अंतराल में क्या होता है, वो पूछता है कि मान लो कि आपका एक व्यक्ति जो है वो घर से इतनी बजे निकला और अपने ऑफिस इतनी बजे पहुंचा। मान लो वो पूछता है कि वो चार बज के अड़तीस मिनट पे घर से निकला और पार्क में पहुंचा पाँच बज के चौंतीस मिनट पे, तो उसको कितना समय लगा, यानी कि समय अंतराल की गणना करना होती है। बहुत ही ईजी वाला ये चैप्टर आपका होता है, है ना। इसमें ये टाइप बहुत ही ईजी वाला होता है। फिर थर्ड टाइप आपका आता है कि घंटे की कौन सी भिन्न। इसी में क्या कर देगा, जैसे मान लो कोई व्यक्ति है इतनी बजे निकला इतनी बजे पहुंचा, तो उसके द्वारा लिया गया समय जो है एक घंटे की कौन सी भिन्न है। बहुत सी बार पूछता है एक दिन की कौन सी भिन्न है, यानी कि आपको फ्रैक्शन वैल्यू उसकी बताना रहती है, यानी कि फ्रैक्शन वैल्यू आपको उसके अंतर्गत बताना होती है, ठीक है। चौथा टाइप देखें तो 12 घंटे और 24 घंटे की घड़ियों में संबंध क्या होता है, ये सारी चीजें बताता है, है ना। विभिन्न प्रश्न इसके अंतर्गत आते हैं। तो पांच टाइप में हमने इसको बांटा है और पांच तरीके से हम इसको डिस्कस करेंगे, यानी कि पांचों टाइप हम इसके इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, है ना, वन बाय वन करके, ठीक है दोस्त। चलिए गाड़ी आगे बढ़ाते हैं, है ना, और आगे चलते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों को आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, जो कि लिखा हुआ है कि शाम के आठ बजे दोनों सुइयों के बीच एक घड़ी में कितने डिग्री का कोण बनेगा। देखिए यहाँ पर चित्र भी आपको दिया हुआ है, उससे और ज्यादा स्थिति क्लियर होगी कि भैया आठ बज रही है, है ना, तो आठ बजे आपकी घड़ी में कितने डिग्री का कोण बनेगा, यानी कि ये जो कोण आपका बन रहा है दोनों सुइयों के बीच, ये जो आपका कोण बन रहा है ये कितने डिग्री का बनेगा, है ना। तो आप बताइए कितने डिग्री का बनेगा। यहाँ पे मान लीजिए ये एक्स डिग्री है, आपको ये मान बताना है। अभी हम लोगों ने सीखा था कि एक घंटे में तीस डिग्री का बनता है। अभी हम लोगों ने क्या देखा था कि एक घंटे में तीस डिग्री का बनता है कोण। यहाँ पे आप घंटे गिन लीजिए कि कितने घंटे का समय हो रहा है, तो उस हिसाब से आप निकाल लेंगे। जैसे कि आप देखें ये आठ बज रही है, ठीक है साहब, आठ से नौ का टाइम हुआ तो एक घंटा तो ये यहाँ पे हो गया साहब, है ना।
फिर नौ से दस यानी कि एक घंटा ये हो गया, दस से ग्यारह एक घंटा ये हो गया और ग्यारह से बारह एक घंटा आपका ये हो गया। तो चार घंटे का समय हो रहा है बीच में, यानी कि यहाँ पे एक है ना, एक समय ये हो रहा है, दो घंटा ये हो रहा है, तीन घंटा ये हो रहा है और चार घंटा ये हो रहा है, यानी कि चार घंटे का समय हो रहा है। तो तीन से इंटू किया चार में, तीन चौक बारह यानी कि एक सौ बीस डिग्री का समय आपका हो रहा है, जो कि ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन मैं आप लोगों के सामने रखता हूं, करने की कोशिश सभी दोस्त अपनी कॉपी पेन में करिएगा, है ना, और इसका आंसर लाइएगा कि शाम के पांच बजे, शाम के पांच बजे दोनों सुइयों के बीच एक घड़ी में कितने डिग्री का कोण बनेगा। जैसे अभी आठ बजे बना तो आपका यहाँ पे बताना है कि ये जो पाँच बज रहा है, इस घड़ी में पाँच बज रहे हैं, इसमें आपका कितने डिग्री का कोण यहाँ पर बनेगा। देखिएगा ये यहाँ पर आपसे ये कोण पूछा है कि ये कोण कितने डिग्री का बनेगा। तो आप देख सकते हैं कितने घंटे की गैप है, एक यहाँ बारह से पाँच आ रहा है यानी कि पाँच घंटे की गैप है, तो बड़ी आसानी से आप लोग निकाल लेंगे, कोई दिक्कत इसमें नहीं आने वाली है। भैया एक घंटे में तीस डिग्री का बनता है भाई साहब, तो पाँच घंटे में कितने का बनेगा, तीनों पाँच पंद्रह यानी कि एक सौ पचास डिग्री का बन जाएगा। यानी कि इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा वो हो जाएगा एक सौ पचास डिग्री। ऑप्शन नंबर डी वाला जो होगा वो आप वो आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, बड़ी आसानी से आप लोग सीख लेंगे। आगे बढ़ाएंगे, ऊपर से उतारते हैं इसको, और थर्ड वाला क्वेश्चन आप दोस्तों के सामने लिखा हुआ है, बहुत बेहतरीन प्रश्न है, इनको करते हुए चलिएगा तो और आइडिया आपका क्लियर होगा कि कैसे वो समय पूछता है, कैसे हमको निकालना है। लिखा हुआ है दिन में ढाई बजे, है ना, ढाई बजे दो बजकर तीस मिनट पे दोनों सुइयों के बीच बनने वाला कोण कितने डिग्री का होगा, ये आपको बताना है। दोनों सुइयों के बीच जो कोण बनेगा वो कितने डिग्री का होगा, ये आप लोग देखिएगा। ठीक है, चलिए तो आप देखना यहाँ पे समय कितना हो रहा है, घंटे की गैपिंग कितनी आ रही है वो हम लोग पहचानेंगे। तो आपका ये वाला कोण बताना है भाई साहब, ये जो कोण बन रहा है ढाई बजे इन दोनों सुइयों के बीच में, ये आपको बताना है ये एक्स डिग्री कितना हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ आप देखें एक घंटे की गैप ये है, पाँच से छः में एक घंटे की गैप ये है, चार से पाँच में एक घंटे की ये हो रही है, तीन से चार में ये हो रही है, और यहाँ पे आधे घंटे की गैप है, यानी कि तीन घंटे तो पूरे और आधा घंटा और ये, यानी कि टोटल मिलके साढ़े तीन घंटे हो रहे हैं। तीन से ही एक बटे दो या साढ़े तीन इसको आप लोग कह सकते हो, साढ़े तीन घंटे की गैपिंग आ रही है भाई साहब। ठीक है, अब एक घंटे में, एक घंटे में कोण बनता है तीस डिग्री का। एक घंटे में कोण कितना बनता है? तीस डिग्री का। अब आप देखोगे कि साढ़े तीन घंटे हो रहे हैं, तीन सही एक बटा दो घंटे, तो इसको कैसे लिख सकते हो आप? तीन दूना छः और एक सात बटे दो, है ना। तो सात बटे दो घंटे का गुणा कर देंगे तीस में, तो तीस का इंटू करेंगे दो से किया तो यहाँ पे आया पंद्रह, पंद्रह सात एक सौ पाँच डिग्री, यानी कि यहाँ पे जो कोण बनेगा दोनों सुइयों के बीच में ये बनेगा एक सौ पाँच डिग्री का, जो कि ऑप्शन नंबर बी वाला आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। साढ़े तीन घंटे का समय हो रहा था, आप लोग ऐसे भी कर सकते हैं, साढ़े तीन को थ्री पॉइंट फाइव लिख सकते थे और इंटू थर्टी कर देंगे तो बिल्कुल इजी वे में आपका हो जाएगा, जो कि आ रहा है आपका 105 डिग्री, यानी कि ऑप्शन नंबर बी वाला जो होगा वो आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलो कोई समस्या यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल इजी वे में आप लोग कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे और ज़्यादा स्थिति आपकी क्लियर होती चलेगी। जैसे जैसे हम लोग क्वेश्चन करते हुए आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे आपका और गणित क्लियर होता चलेगा। क्वेश्चन नंबर फोर पे आप लोग नजर डालें तो लिखा हुआ है कि दिन में साढ़े तीन बजे, तीन बज के तीस मिनट जैसा आपको इस चित्र में दिखाई दे रहा है, मैंने जितना पॉसिबल हो पाया है आपका इस तरीके से किया है कि आपको हर एक क्वेश्चन में जो समय दे रखा है, जैसे इसमें साढ़े तीन समय दे रखा है तो मैंने वो घड़ी ढूंढ के यहाँ पर आपके लिए लगाई है ताकि आपको और इजी वे में समझ में आ जाए। दोनों सुइयों के बीच बनने वाला कोण कितने डिग्री का होगा? 105, 75, 85 या 125? तो करिएगा, है ना, सॉरी, है ना, तो 105, 175, 85, 125 देखिएगा तो साढ़े तीन बजे हुए दोस्तों, तीन बजकर तीस मिनट, यानी कि ये वाला कोण आपको निकालना है, इन दोनों के बीच में कितने डिग्री का कोण बनेगा। तो हम लोग गैपिंग देख लें कितने घंटे की गैपिंग आ रही है। तो यहाँ पे देखा एक घंटे की गैप पाँच से छः के बीच में, चार से पाँच के बीच में एक घंटे की, और यहाँ पे आधे घंटे की आ रही है, यानी कि दो घंटे तो पूरे और आधा घंटा, यानी कि ढाई घंटे का समय आ रहा है। यानी कि आप देखें तो ढाई घंटे का समय आ रहा है, दो सही एक बटे दो घंटे की गैपिंग आ रही है, ठीक है। ढाई घंटे का समय और एक घंटे में कितने डिग्री का कोण, तीस डिग्री का, तो गुणा कर देंगे दो दूनी चार और एक पाँच बटे दो, पाँच बटे दो इंटू तीस करेंगे तो दो से किया तो आया पंद्रह, पंद्रह पंजे पिचहत्तर डिग्री का कोण आपका हो जाएगा, सेवेंटी फाइव इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी जो होगा दोस्तों वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई समस्या यहाँ तक? देखिए यहाँ पर आपका कोण बन रहा था इन दोनों के बीच में तीस डिग्री का यहाँ है ना, तीस डिग्री का यहाँ और पंद्रह डिग्री का यहाँ, यानी कि आपका इस तरीके से था, है ना। तो आपका ये साढ़े तीन बजे यहाँ पे चार बज रहा था, पाँच बज रहा था और छः बज रहा था और यहाँ तीन बजा हुआ था, ठीक है। तो तीन से चार के बीच में पंद्रह डिग्री का ये यहाँ बन गया था, चार से पाँच के बीच में तीस डिग्री का बन गया, पाँच से छः के बीच में तीस डिग्री का बन गया, तो तीस तीस साठ और पंद्रह यानी कि पचहत्तर डिग्री का कोण आपका बन गया। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया है, ठीक है। चलिए उतारते हैं ऊपर से पर्दा और नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने।
क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा दोस्तों, क्या बोल रहा है कि दोपहर दो बजे <clears throat> घड़ी में बनने वाले वृहद कोण और दोनों सुइयों के बीच बनने वाले न्यून कोण का कितना गुना होगा। देखिए मैं आपको दोस्तों बता देता हूं, दो तरीके के कोण यहाँ पर बनते हैं। चलिए मैं आपको चित्र के माध्यम से बताऊंगा कि यहाँ पे जो बन रहा है <clears throat> ये कहलाता है आपका न्यून कोण, यानी कि जो छोटा होता है उसको कहते हैं न्यून कोण, ठीक है दोस्त। और ये जो बाहर बन रहा है, दोनों घड़ियों के बाहर की ओर जो बड़ा कोण बन रहा है इसको कहते हैं वृहद कोण। <clears throat> वृहद कोण भी कहा जाता है और एक और नाम इसका है परिवर्त कोण कहा जाता है, इसको परिवर्त कोण भी कहा जाता है, है ना। तो आप लोग देखें कि दो बजे बनने वाले न्यून कोण और वृहद कोण, आप देखें कि टोटल कोण कितने डिग्री का होता है, तो आप लोग पाएंगे कि टोटल जो कोण होता है वो 360 डिग्री होता है। टोटल जो पूरा कोण होता है, यानी कि पूरी घड़ी में जो कोण बनता है वो 360 डिग्री का होता है। और दो बजे जो कोण बनेगा वो बनेगा यहाँ पे दो घंटे में के हिसाब से, है ना। तो एक घंटे में 30 डिग्री का, दो घंटे में यानी कि तीस तीस साठ डिग्री, यानी कि अंदर का जो न्यून कोण है वो न्यून कोण कितने का बना दोस्त, न्यून कोण बना 60 डिग्री का। कितने का बना दोस्त, न्यून कोण यानी कि अंदर वाला जो कोण है वो 60 डिग्री का बना। तो बाहर का कोण कितना हो जाएगा, ये जो बाहर का बचा है ये कितने का हो जाएगा, ये 300 डिग्री का हो जाएगा, क्योंकि पूरे कोण में, संपूर्ण कोण में से, संपूर्ण में से न्यून कोण घटाते हैं तो आपको परिवर्त कोण मिल जाता है। परिवर्त यानी कि बाहर का कोण इसको बोला जाता है। परिवर्त कोण आपको मिल गया 300 डिग्री का। उसने कहा कि न्यून कोण का कितना गुना है, यानी कि न्यून कोण 60 डिग्री है और ये 300 डिग्री है, तो इसका कितना गुना है, 5 गुना है, यानी कि छह पंजे तीस, यानी कि 5 गुना इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर दोस्त हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ाएंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे और स्थिति क्लियर आपकी होगी। अब आपको वृहद कोण का पता चल गया है तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोगों से पूछ रहा है कि भैया सुबह के 11 बजे, यानी कि जो आपको घड़ी में समय दिखाई दे रहा है यहाँ पर, कि 11 बजे एक घड़ी में बनने वाले कोण वृहद कोण का माप क्या होगा। वृहद कोण का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि वृहद कोण यानी कि आपका कौन सा वाला कोण जो बाहर का बनता है, यानी कि एक तो न्यून कोण बन रहा है इसमें। देखिए मैं आपको चित्र के माध्यम से समझाता हूं कि ये जो बन रहा है ये अंदर का कोण बन रहा है, इसको कहेंगे न्यून कोण, ठीक है। ये जो बाहर बन रहा है, ये जो इतना बड़ा वाला कोण बन रहा है, इसको कहेंगे वृहद कोण। इसको क्या कहेंगे, वृहद कोण। तो ये आप लोगों से पूछा है, बड़ा ही आसान है, वैसे आ गया होगा आंसर, बिल्कुल इजी वे में आप लोगों ने पता लगा लिया होगा कि भैया टोटल कोण 360 डिग्री का, उसमें से न्यून कोण कितना बन रहा है, एक घंटे की बात है, यानी कि 30 डिग्री का बन रहा है, तो आपका बचा हुआ कोण 330 डिग्री का, 330 डिग्री का आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी वाला जो होगा वो आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। बिल्कुल इजी वे में आप लोग फाइंड कर लेंगे, कोई समस्या इसमें नहीं है, ठीक है दोस्त।
चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। चलिए ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया, शानदार। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है कि एक घड़ी में शाम के चार बजे दोनों सुइयों के बीच बनने वाले कोण और तथा वृहत कोण के बीच कितने डिग्री का अंतर होगा। तो आपसे पूछा है कि एक आपका न्यून कोण बन रहा है अंदर, न्यून कोण तो क्या है, एक दोनों सुइयों के बीच बन रहा है इस प्रकार से, जैसे कि ये ये आपका एक कोण ये बन रहा है और एक बन रहा है ये वाला बाहर वाला, तो ये न्यून कोण कहलाएगा और ये कहलाएगा वृहत कोण। तो इन दोनों के बीच जो अंतर है, उन दोनों के बीच का अंतर कितना होगा ये आप लोगों को बताना है। चलिए कैसे करेंगे, बहुत इजी वे में आपका हो जाएगा, देखिएगा कैसे करना है, ठीक है। चलिए अब देखना यहाँ पे अंदर कितने डिग्री का कोण बन रहा होगा, तो यहाँ पे चार घंटे की गैपिंग है, तो 30 डिग्री एक घंटे में यानी कि चार बजे कितना बनेगा, 120 डिग्री का कोण बनेगा, यानी कि अंदर जो कोण बना वो बना 120 डिग्री का, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो कोण है वो 120 का बना। तो बचा हुआ कितने का होगा, तो बचा हुआ निकालने के लिए 360 में से आप 120 माइनस करेंगे तो 240 बचेगा, यानी कि ये कोण जो है आपका वो 240 का है, यानी कि वृहत कोण कितना 240, न्यून कोण कितना 120, इन दोनों का अंतर कितना, तो माइनस करना है बस, इनका अंतर कितना, तो जीरो, चार में से दो गया दो, दो में से एक गया आपका एक, यानी कि 120 डिग्री इसका आंसर आ रहा है, जो कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बिल्कुल इजी वे में आप लोगों ने फाइंड कर लिया है ना, इस तरीके से इसको करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन आपका जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका एट वाला। करने की कोशिश करिएगा कि एक घड़ी में सुबह के आठ बजे हैं और जब वह दिन के दो बजे तक आती है तब घंटे की सुई चलकर कौन सा कोण बनाती है, न्यून कोण, सम कोण, सरल कोण या अधिक कोण। इसका आंसर आप लोग करिएगा, है ना, कि क्या इसका आंसर हो जाएगा, तो, तो आपको इससे और समझ में आएगा, है ना। चलिए देखिएगा आ, क्या इसका आंसर बन रहा है। आठ बजे से दो बजे तक आपका आ रहा है, ठीक है। तो देखना यहाँ पे आपका इस तरीके से होगा, ये घड़ी है साहब आपकी, ठीक है। ये आपके बारह बजे हैं, ये छः बज रहे हैं, ये सात, ये आठ, है ना, ये नौ, ये दस, ये ग्यारह, ये आपका एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ठीक है। आठ बज रहे हैं और आपका यहाँ से चलकर ये घड़ी आ रही है आपकी यहाँ पे आ रही है, मतलब ये इस तरीके का कोण आपका बन रहा है, ठीक है। तो आठ से दो पे पहुंचे, यानी कि बिल्कुल एक सीधी रेखा वाला कोण बन रहा है। आठ के अपोजिट होता है, जैसे बारह के अपोजिट छः होता है, एक के अपोजिट सात होता है, उसी प्रकार दो के अपोजिट आठ, फिर तीन के अपोजिट नौ, फिर चार के अपोजिट आपका दस, फिर पाँच के अपोजिट ग्यारह और छः के अपोजिट बारह, इस तरीके से बन रहा है। तो जो अपोजिट होता है उस पर एक सरल रेखा का निर्माण होता है। जब सरल रेखा का निर्माण होता है और उसमें 180 डिग्री का कोण बनता है तो उसे कहते हैं सरल कोण कहते हैं, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी वाला जो होगा वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्या कह रहा है नाइन वाला क्वेश्चन, क्या कह रहा है देखिएगा। नाइन वाला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कितने बजे दोनों सुइयों के बीच एक समकोण का निर्माण होता है। समकोण का मतलब होता है 90 डिग्री का कोण, यानी कि इस तरीके का कोण 90 डिग्री का कोण समकोण कहलाता है। अब समकोण कब होगा, वैसे बिल्कुल बच्चा बच्चा जानता है, छह बजे जो होता है, छह बजे तो बारह के पे ऐसा होता है, छह यहाँ पे ऐसा ऐसा बनता है, तो ये तो सरल कोण बन रहा है, छह बजे तो सरल कोण बन गया। आठ बजे की बात करें तो आठ बजे इस प्रकार का बनता है, 120 डिग्री का बनता है। नौ बजे इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि घड़ी है बारह नौ तीन छः, तो नौ बजे आपका इस तरीके से राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएगा, यानी कि समकोण आपका बन जाएगा। तो समकोण का निर्माण कितने बजे होता है, नौ बजे होता है। ऑप्शन नंबर सी वाला इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। बहुत इजी वे में आप लोग फाइंड कर लेंगे कि, अ, समकोण कब बनता है, न्यून कोण कब बनता है, अधिक कोण कब बनता है और, अ, वृहद कोण कब बनता है। सारी चीजें आप लोग वन बाय वन इसको फाइंड कर लेंगे। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन आपका जो है इस प्रकार से है कि शाम के साढ़े पाँच बजे दोनों सुइयों के बीच एक घड़ी में कितने डिग्री का कोण बनेगा। साढ़े पाँच बजे कितने डिग्री का बन जाएगा भाई लोग, तो साढ़े पाँच बजे आप लोग देखें तो घड़ी इस प्रकार से है ना, वैसे आपको पता चल गया होगा कि साढ़े पाँच बजे कैसी स्थिति होती है। ये आपका बारह है, ये छः, ये तीन, ये नौ, ये चार, ये पाँच है ना। तो साढ़े पाँच बज रही है, यानी कि मिनट का जो कांटा है वो तो छः पे रहता है, ऑब्वियस सी बात है, और घंटे का कांटा साढ़े पाँच यानी कि इन दोनों बीच में यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो ये इन दोनों के बीच में ये कोण बन रहा है, यानी कि ये इतना कोण बन रहा है। तो आप अगर देखें पाँच से छः में टोटल कोण बनता है तीस डिग्री का। आपने सीखा था कि एक घंटे में, एक घंटे में तीस डिग्री का कोण बनता है, है ना। तो आधे घंटे में कितना बन जाएगा, ये आधे घंटे की गैपिंग आ रही है तो आधे घंटे में इसका कोण का भी आधा हो जाएगा, यानी कि पंद्रह डिग्री का बनेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी वाला जो होगा वो आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा, डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका टेन ये हो गया है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन आप लोग देखिएगा। इलेवन वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से पढ़िएगा। लिखा हुआ है कि शाम के साढ़े सात बजे दोनों सुइयों के बीच घड़ी में कितने डिग्री का कोण बनेगा। ध्यान दीजिएगा कि आपका साढ़े सात बजा है, यानी कि घड़ी में आपका इस प्रकार की आकृति बनेगी। देखना बारह से छः, एक मिनट, बारह से छः और साढ़े सात में क्या स्थिति होती है, बारह से छः, ये इस प्रकार से है ना, और साढ़े सात का समय है, यानी कि ये सात ये आठ है ना, तो आपका जो कांटा है वो इस प्रकार से है, है ना, इस तरीके से बन रहा है। यहाँ पे जो गैपिंग आ रही है छः से सात के बीच में एक घंटे की गैपिंग और यहाँ पे आधे घंटे की गैपिंग, यानी कि डेढ़ घंटे की गैपिंग आ रही है। एक सही एक बटा दो घंटे में कितने डिग्री का कोण बन जाएगा, तो आप तीन बटे दो कर देंगे, इंटू तीस कर देंगे, तो दो से करेंगे तो यहाँ पंद्रह पंद्रह तिया पैंतालीस डिग्री का कोण बनेगा, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर डी वाला जो होगा वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आप लोग कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक मिनट, है ना, चलिए देखिएगा, चलिए देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर इलेवन वाले क्वेश्चन तक हम लोग पहुंच गए थे, है ना, इलेवन वाला क्वेश्चन आपका हो चुका था, उसके आगे हम लोग बढ़ेंगे, है ना, इलेवन वाले क्वेश्चन तक पहुंच गए थे, ठीक है। चलिए देखिएगा, ये क्वेश्चन हो गया था, साढ़े सात वाला हो गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा। लिखा हुआ है कि घड़ी की सुई के बीच न्यून कोण बनाने के लिए, है ना, एक मिनट ये आगे बढ़ गया, एक मिनट रुकना। आपका न्यून कोण बनाने के लिए घड़ी में कितने बजे होना चाहिए। न्यून कोण का मतलब क्या होता है आप लोग को पता है, न्यून कोण मतलब होता है जीरो डिग्री से लेकर जीरो डिग्री से लेकर नब्बे डिग्री तक के कोण को न्यून कोण कहा जाता है। और समकोण कहा जाता है, समकोण कहा जाता है नब्बे डिग्री के कोण को, और जो कोण अधिक कोण होते हैं वो कहलाते हैं आपके नब्बे डिग्री से ऊपर वाले। तो न्यून कोण बनने का मतलब होता है नब्बे से कम बनना चाहिए। तो मैं चेक करता हूँ तीन बजे, तीन बजे तो आपका समकोण बनता है, आप सभी को पता होगा, बिल्कुल इजी है, समकोण बन रहा है बिल्कुल तीन बजे इस प्रकार का, है ना, ये बारह ये तीन, इस प्रकार से समकोण बन रहा है। चार बजे तो आपका जो है और बड़ा कोण बनेगा इस प्रकार से, यानी कि एक सौ बीस डिग्री का बनेगा। नौ बजे भी आपका समकोण बन रहा है, लेकिन दो बजे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला जो होगा, यानी कि दो बजे आपका इस प्रकार का कोण बनेगा, ये बारह ये एक ये दो, यानी कि यहाँ पे साठ डिग्री का कोण बनेगा, तो दो बजे साठ डिग्री का कोण बनता है, यानी कि डी वाला इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा कि दो बजे न्यून कोण बनाने के लिए कितने बजे होने चाहिए घड़ी में, दो बजे होना चाहिए, दो बजे आपका समय जो है न्यून कोण वाला बनता है। चलिए अगली टाइप आप लोग अगर देखें, टाइप नंबर टू आप लोगों की है, जिसे कहा जाता है समय अंतराल। <clears throat> समय अंतराल यानी कि आपसे समय की गैपिंग पूछी जाती है कि कितना समय हुआ। जैसे आप क्वेश्चन पढ़े थर्टीन वाला, तो और आपको स्थिति क्लियर होगी कि एक ट्रेन कोलकाता से आठ बजे निकलती है, एक ट्रेन कोलकाता से आठ बजे निकलती है और दिल्ली नौ बजे पहुंचती है, तो पूरी यात्रा में कितना समय लगा। तो आपका ऑप्शन है एक घंटा, ग्यारह घंटे, बारह घंटे या तेरह घंटे। तो आप लोग यहाँ अगर जल्दबाजी करें तो आपका क्वेश्चन गलत भी हो सकता है कि आठ बजे से नौ बजे आदमी सोचता है कि एक घंटा लगा होगा, लेकिन गड़बड़ जो हुई वो ये हुई कि आठ बजकर आठ बजकर यहाँ पर ए एम है, यहाँ पर ए एम है, यानी कि ये जो समय है ए एम होता है, ये सुबह का समय है, यानी कि वो सुबह निकली और 9 पी एम पर पहुंची, यानी कि 9 बजे रात को पहुंची। ठीक है साहब, सुबह 8 बजे निकली और कब पहुंची, रात को 9 बजे पहुंची। तो सुबह 8 से रात के 8 तक हो गए 12 घंटे और एक घंटा और ये, यानी कि तो कुल मिलाकर उसको यात्रा में कितना समय लगा, तो ये कहलाएगा 13 घंटे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी है आपका। तो डी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऐसे में आपका समय का अंतराल पूछा जाता है, ये टाइप नंबर टू है। इसके दो चार क्वेश्चन है वो हम लोग करेंगे, फिर बढ़ेंगे टाइप थ्री पर। देखिएगा आपका अगला जो क्वेश्चन है वो इस प्रकार से है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहता है कि राम सुबह सात चालीस को उठता है, यानी कि राम जो है सुबह कितनी बजे उठ जाता है, सात बजकर चालीस मिनट पे उठ जाता है और उसे नौ दस पर घर से स्कूल के लिए निकलता है। पर वो क्या करता है, नौ बजकर दस मिनट पे वो घर से निकलता है, तो उसे तैयार होने में कितना समय लगा, यानी कि जब से उठा और वो स्कूल के लिए निकला तो कितना समय लगा, तो इन दोनों के बीच की जो गैप है वही आपका आंसर हो जाएगा। इसका आंसर करिएगा, क्या इसका आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। चलिए, तो इसका जो आंसर होगा बहुत इजी है कि सात चालीस से आप लोग देखें तो आठ चालीस तक ये तो हो गया एक घंटा, ठीक है साहब। अब आठ चालीस से नौ बजे तक यानी कि बीस मिनट की वो गैप और दस मिनट ये, यानी कि तीस मिनट, यानी कि एक घंटा और तीस मिनट इसका आंसर हो जाएगा। सर ये क्या किया हमको तो समझ में नहीं आया। ठीक है साहब, आप क्या करो, बड़ा टाइम ऊपर लिखो, नौ घंट नौ बज के दस मिनट पे पहुंचा और सात चालीस पे निकला था, ठीक है। अब हमको माइनस कर लेना है बड़े समय में से छोटे समय को माइनस करेंगे तो यहाँ से एक घंटा उधार लिया इधर, यहाँ से सात आ नौ जो बज रही है यहाँ पे मैंने आठ बजा दी, तो एक घंटा उधार लिया मतलब साठ मिनट ले लिया, तो साठ और एक सत्तर मिनट ये हो गए, सत्तर में से चालीस तीस, आठ में सात गया एक, एक घंटा और तीस मिनट आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आप लोग कर लेंगे तो इसका आंसर होगा एक घंटा तीस मिनट, ऑप्शन नंबर सी वाला जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन लेंगे, है ना। चलिए एक काम करते हैं, आज के सेशन को ये रखते हैं, मैं आपको इसके आगे का वीडियो का आपको पहुंचा दूंगा, है ना। ठीक है, चलिए धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।